हेलो एवरीवन, आज मैं बिहार के स्टाइल में kathal ka koochha recipe बताने जा रही हूँ। तो चलिए बनाते हैं इसे। इसके लिए कटहल को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है और इसे तीन सीटी आने तक की अच्छे से बॉईल कर लेना है। थोड़ा ज़्यादा बॉईल करना है क्योंकि हमें कूचा बनाना है ना, इसलिए। जब ये बॉईल हो जाएगा तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब इसे खल की मदद से कूट लेंगे।
चलिए मसाला तैयार करते हैं। मसाले के लिए मिर्च, लहसुन, सरसों, तेज़पात और अमिया के छोटे छोटे पीसेस को चॉप कर लेंगे।
अमिया की जगह आप आम का अचार भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें प्याज थोड़ा ज़्यादा पड़ता है, इसलिए हम तीन से चार प्याज को लंबे शेप में काट लेंगे। अब इन सारे मसालों को लेकर के हम ग्राइंड कर लेंगे। जब हमारे मसाले ग्राइंड हो जाएँगे तो इसमें बचे हुए मसालों को भी ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून जीरा पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी पाउडर के और टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट। आप एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो चॉप अनियन को, तेज़पात को और सूखी लाल मिर्च को ऐड करेंगे और उसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। जब हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट हो जाए तो इनमें इन सारे मसालों को ऐड कर देंगे। मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक इसमें तेल ना छोड़ दे। अब इसमें वन टीस्पून गरम मसालों को ऐड करेंगे। अब वन टीस्पून कश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। अब देखिए हमारे मसाले भुज गए, इसमें से तेल किनारे किनारे निकल रहा है। अब कूटे हुए कटहल को इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से पाँच मिनट तक ही मिक्स कर। आप चाहें तो थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने हाफ कटोरी पानी ऐड कर दिया है। अब इसे दस मिनट तक ही चला के अच्छे से कुक करेंगे जब तक इसका पूरा पानी ना सूख जाए। अब हमारे kathal ki sabji बनकर तैयार है। इसे रोटी या चावल के साथ सर्व करें। मेरी फैमिली को तो बहुत पसंद है। I hope आपकी फैमिली को भी ज़रूर अच्छी लगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो like, share, comment and subscribe my channel. Thank you so much.